हादिक पंडिया और इशान किशन, टीम इंडिया के बैटर्स, दोनों ने मिलकर पहले कल में भाती टीम को ना सेव संभाला, बलकि ठीक ठाक हाला तक भी पहुचा दिया इशेक अब 23 की इंडिया वसिस पाकिस्तान मैच में इन ही दोनों ने मिलकर पाकिस्तानी बोलोस को रोका, दोनों ने मिलकर भारत के लिए रिकॉर्ड साजिधारी कर डाली, इससे पहले रोहित ने टॉस जीत कर पहले बैटिंग का फैसला किया था, उनका ये फैसला शुरू म की गेंद पर भारत का चौथा विकेट भी गिर गया, शुबमन गिल 32 गेंदों पर 10 रन बनाकर हारिस रोफ की गेंद पर बोल्ट हुए, स्कोर बोल्ट पर सिर्फ 66 रन थे और तब बाटिंग पर आये हादिक पंडिया, इशान अभी तक 15 गेंदों पर 13 रन बनाकर खेल रह अब इनके नावे इशा कप में पाचवे विकेट के लिए भारत की सबसे बड़ी पार्टनर्शिप हो गई है, द्रविट और यूवी ने 2004 में श्रिलंका के खिलाफ 133 रन की पार्टनर्शिप की थी, जबकि इन दोनों ने पलेकल में 138 रन जोड़े, इशान 204 की टोटल 82 रन बना कर आउट हुए, उन्होंने ये रन 81 गेंदों पर 9 चौकों और 2 चौकों की मदद से बनाए, इसके साथ ही इशान ने अपनी बहतरी इन पॉर्म जारी रखी, बीते कुछ मैचे से वो वन्डे में टीम इंडिया के सबसे कंसिस्टेंट बल्लेबास है, ये वन्डे 64 गेंदों बस 70 रन बनाए, यानि इशान के पिछले चारों पचासे, सो से जादा की स्ट्वाइक रेट से आई हैं, पाकिस्तान के खिलाफ इशान की पारी सबसे स्पेशल है, क्योंकि उन्होंने ये रन नमबर पाच पर और काफी प्रेशर के हालात में बनाए, विंडीज इशान की खिलाफ ऐसे हाई प्रेशर मैच में, इशान ने जिस सरह से परफॉर्म किया, उसकी जितनी तारीफ की जाए कम है, और दूसरी और हादिक ने भी उनका बेहतरीन साथ दिया, अपने सुभाव से उलट जाते हुए, हादिक ने बहुत सूज भूज के साथ बाटिं किसी भी प्रेटफॉर्म से तीन दिन पहले देखिए हमारे प्रीमियम प्रोग्राम जैसे गेस्ट इन दे न्यूज रूम, किताब वाला आदि, इसके लावा बहुत कुछ, सब्सक्राइब करने के लिए रगन टॉप के यूट्यूब चैनल पर जाकर क्लिक करें, जॉइन बटन